अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि आप किस तरह से अपने MS Office को जो है अगर आपका वो error दे रहा है अनेबल टू रिस्पॉन्ड का error आपको देखने को मिल रहा है और आपका ms word जो है वो आपका ओपन नहीं हो रहा, तो आप उसको किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मेरे सामने जो है दो फाइल्स पड़ी हुई हैं, एक एक्सेल की है और दूसरी वर्ड की है। इनमें से कोई भी आप ओपन कर लें, ट्राई करते हैं और आपको error दिखाते हैं। डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पर ये देखिए आपको error जो है वो देखने को मिल रहा है, updating the office please wait a moment, आपको ये error मिलेगा और कुछ ही टाइम के बाद आपको यहाँ पर error जो है वो देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपका फाइल्स जो है वो ओपन नहीं होने वाली, आपका ms word जो है, एम एस एक्सेल जो है, MS Office जो है वो काम नहीं करने वाला। तो इस error को किस तरह से फिक्स करेंगे, आइए आपको दिखाते हैं। So let's start. तो जी व्यूअर्स, जिस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये error जो है वो देखने को मिल गया है, unable to start the office. यहाँ पर आपको error जो है वो देखने को मिल रहा है, लेकिन हमारी फाइल जो है वो बिल्कुल भी ओपन नहीं हुई। तो चलिए इसके प्रोसीजर जो है वो आपको दिखाते हैं। ठीक है, मैं इसको यहाँ से सिंपल जो है क्लोज़ कर देता हूँ और इसके लिए सिंपल जो है आपने जाना है कंट्रोल पैनल के अंदर, स्टार्ट के अंदर जाएं, कंट्रोल पैनल, और यहाँ पर आ जाते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद प्रोग्राम्स के अंदर अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम इसके ऊपर आते हैं और यहाँ पर आपको डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स आपके मिल जाएंगे। आपने सिंपल जो है माइक्रोसॉफ्ट के अंदर आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर आपको ये देखिए चेंज का और अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिल रहा है। आपने सिंपल जो है इसको चेंज के ऊपर जो है कर देना है और आपने येस पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए जी आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, क्विक रिपेयर का और ऑनलाइन रिपेयर का। तो हम जो है क्विक रिपेयर के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर रिपेयर के ऊपर टैप कर देते हैं। यहाँ पर रिपेयर पे अगेन से क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर ये देखिए जी something went wrong, sorry we ran into problem. यहाँ से हमारा प्रॉब्लम जो है वो फिक्स नहीं हुआ, अगेन से इसको जो है फिक्स करते हैं। ओके, यहाँ से मैं इसको क्लोज करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं और यहाँ पर जो है टाइप कर लेते हैं सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, और सी ओ एन। ये देखिए जी हमारे पास सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन जो है वो आ गया। इसको ओपन करते हैं और यह तरह से आपके पास जो है सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन जो वो आ जाएगा। ठीक है, आपके पास डिफरेंट ऑप्शन जो है वो यहाँ पर आपको सर्विसेज आपने मिल जाएगा ऑप्शन जो है थर्ड जो है मेन्यू, आपने सर्विसेज के अंदर आ जाना है और यहाँ से जो है सारी की सारी जो है आ, इसके ऊपर जो है डिसेबल इनको कर देना है और यहाँ पे इसको जो है वो चेक कर देना है, अप्लाई कर देना है और इसके बाद आपने ओके कर देना है। ठीक है, और उसके बाद आपका सिस्टम जो है वो आपसे रिबूट करने को आपको कहा जाएगा। तो कह रहे हैं एग्ज़िट विदाउट रीस्टार्ट, तो यहाँ रीस्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो हम इसको यहाँ से जो है हाँ रीस्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अपनी वीडियो, वीडियो को जो थोड़ा सा स्टॉप कर लेता हूँ। लीजिए जी, हमारा सिस्टम जो है वो रीस्टार्ट हो चुका है, हमने रीस्टार्ट कर लिया। अभी आप चेक कर सकते हैं टाइम और डेट को जो है वो यहाँ से मेंशन आपके सामने, और यहाँ पर अभी आपके सामने जो है आ, इसके अलावा तीसरा जो स्टेप है, इंपॉर्टेंट स्टेप है, रीस्टार्ट करने के बाद आपने अपने इंटरनेट को डिसेबल कर देना अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो। आ, इसके बाद आपके सामने जो है यहाँ पर मैं अभी फाइल्स को ओपन करते हैं और चेक करते हैं ओपन हो रही है या नहीं। तो लीजिए जनाब, ये हमारा जो है वो ओपन हो चुका है, फाइल्स हमारी जो हैं वो आपके सामने खुल रही हैं। हमारा प्रॉब्लम जो है वो एकदम से सॉल्व जो है वो हो चुका है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक लाजमी कीजिएगा, चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।